जेब के दुश्मन हैं ये पाँच गलतियाँ सिर चढ़ा देंगी कर्जा। हर कोई कभी ना कभी हो जाता है इनका शिकार। वित्तीय मामलों को बड़ी सूझबूझ से हैंडल करना चाहिए। मनी मिस्टेक्स का असर बहुत गहरा होता है, लेकिन अब भी ज़्यादातर भारतीय की प्राथमिकता में फाइनेंशियल प्लानिंग है ही नहीं। संपत्ति व पैसों में बढ़ोतरी और जीवन स्तर में बदलाव सही वित्तीय प्रबंधन से ही संभव है, लेकिन ज़्यादातर भारतीय फाइनेंशियल मैनेजमेंट में मात खा जाते हैं और कुछ बड़ी गलतियाँ कर बैठते हैं। ये मनी मिस्टेक्स बहुत भारी पड़ती हैं। आर्थिक मामलों को हैंडल करते वक्त की गई गलतियों का असर बहुत गहरा होता है और इससे पूरा वित्तीय गणित ही गड़बड़ा जाता है। इसलिए ज़रूरी है कि फाइनेंशियल प्लानिंग और फाइनेंशियल मैनेजमेंट बहुत ही सोच समझकर करना चाहिए। अगर आपको इसके बारे में ज़्यादा ज्ञान नहीं है तो किसी वित्तीय सलाहकार से इस संबंध में सलाह लेना हितकर होगा। आज हम आपको पाँच ऐसी गलतियों के बारे में बता रहे हैं जो लगभग हर भारतीय अपने वित्तीय मामलों को हैंडल करते वक्त करता है। नकदी से प्यार। ज़्यादातर भारतीय अपनी बचत नकदी के रूप में अपने पास ही रखते हैं। नोटबंदी के वक्त हमारे घरों में खूब पैसा उगला था, लेकिन अपनी बचत को नकदी के रूप में घर में अलमारी या संदूक में छिपा कर रखना समझदारी नहीं है। इससे कोई रिटर्न नहीं मिलता। समय के साथ रुपए की वैल्यू घटती जाती है। फाइनेंशियल प्लानिंग की उपेक्षा। लोग फाइनेंशियल प्लानिंग नहीं करते हैं और ना ही वित्तीय लक्ष्य निर्धारित करते हैं। भविष्य में आय और खर्च कितना और कहाँ होगा, इसकी जानकारी ना रखना मुसीबत बुलाने के समान ही है। सोचिए अगर कोई इमरजेंसी आन पड़ी तो क्या होगा। फाइनेंशियल प्लानिंग और वित्तीय लक्ष्यों का निर्धारण ना होने के कारण बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। अगला है देरी से निवेश। आम भारतीय काफी देरी से निवेश शुरू करता है। यंगस्टर अपनी सारी आय मजे में उड़ा देते हैं, यही वो गलती करते हैं। उदाहरण के लिए अगर कोई युवा 25 साल की उम्र में हर महीने सौ रुपए म्यूचुअल फंड में निवेश करता है तो उसके पास उसके रिटायरमेंट के वक्त एक करोड़ रुपए का फंड हो सकता है। देरी से निवेश के कारण रिटायरमेंट फंड तो पूरा नहीं बनता, साथ ही बच्चों की पढ़ाई लिखाई जैसे महत्वपूर्ण खर्चों के लिए भी दिक्कत होती है। अगला है इंश्योरेंस को ना करना। अधिकतर लोग इंश्योरेंस को धन की बर्बादी मानते हैं, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है। जीवन बीमा और स्वास्थ्य बीमा में किया गया निवेश न केवल आपको वित्तीय सुरक्षा प्रदान करता है, बल्कि ये मानसिक शांति भी प्रदान करता है। अगर आपकी कमाई से ही आपका परिवार चलता है तो आपको बीमा जरूर करवाना चाहिए, क्योंकि अगर दुर्घटनावश आप संसार में नहीं रहते हैं तो आपके परिवार आपका बीमा होने पर अच्छी खासी रकम उन्हें मिल जाती है, जिससे उनका गुजारा आराम से हो जाता है। एक ही जगह पर निवेश। निवेश को लेकर भी ज्यादातर भारतीय एक गलती करते हैं, वो अपना पैसा एक ही एसेट में लगा देते हैं। जैसे अपने सारे फंड से प्रॉपर्टी या फिर सोना खरीद लेना, यह बहुत बड़ी गलती है। इससे धन की वृद्धि रुक जाती है। यही नहीं, मंदी आने पर आपका पैसा एक ही जगह फंस जाता है, इसलिए एक ही जगह सारा पैसा निवेश करने की गलती कभी ना करें।